कि घेर्ट में एक इंस्पेक्टर विजिट का ऐद कि expect डिल जो विजनस होता है उसका फिजीकल वेरिफिकेशन करते हैं कि कि तो आध हम बात करेंगे कि कि किन सखम्स्टेंस में इंस्पेक्टर जो है जिथि में जो इंस्पेक्टर है वो कर सकता है है हमरी प्रिमाइसिस को for any reason like for कि आप वहां पर काम कर रहे हैं बिजनेस रन कर रहे हैं यह नहीं कर रहे हैं nowadays जैसे जैसे GST grow कर रहा है evolve हो रहा है कुछ practical difficulties भी सामने आ रही है जैसे हम 1991 की अगर बात करें तो हमें बताया गया है कि इंस्पेक्टर राज को eliminate किया गया इंस्पेक्टर जो system था उसको खतम किया गया licenses लेने की जो प्रथा थी उसको खतम किया गया ताकि हम easily जो है बिजनेस कर सकें और जो ग्लोबल एंवार्मेंट है हम ग्लोबली competitive हो सकें और जो FDI है या पर जितनी मिल्टिनेशनल कंपनी यहां आएं और यहां पर बिजनेस सेट अप करें जैसे आजकर आप देख रहे होंगे कि टेसला इंडिया के अंदर आने के लिए इतना ज्यादा इंट्रस्टीट नहीं है बिकोज दे आर सेइंग कि इंडिया के अंदर अभी वो जो इंडिया कि अप्रश्टीट नहीं है जितना बाकी कंट्रीज में है चाइना में वेतनाम में और इवन यूएसे में तो आज हम टच कर रहे हैं एक आसपेक्ट इंस्पेक्टर विजिट का कि किन सरकमस्टैंसिस में इंस्पेक्टर विजिट हो सकती है और मेरा कुछ प्रैक्टिकल एक्सपेरियंस भी है इसको लेके कि डिपार्टमेंट आजकल जो है कुछ ज्यादा ही इंट्रस्टीड है विदाउट एनी रिजन इंस्पेक्टर विजिट करने के लिए अगर मैं लोग की बात करूं तो रूल नंबर 25 है जो इस प्रोविजन को डील करता है और रूल 25 जो है स्ट्रिक्टली हम रीड करते हैं मैं आपको वर्बेटम रीड करता हूं क्योंकि काफी इंपॉर्टन रूल है मेरे पास वर्बेटम है रूल 25 का और रूल 25 बात करता है फिजिकल वेरिफिकेशन और विजमेंट विजनस प्रिमाइस इन सटेन केसे जो रूल 25 बे वह स्टार्ट होता है तब प्रोपर ओफिसर इस सैटिस्फाइड पतलब जो प्रोपर ओफिसर है मेरा सेंटरल जीस्ट में सुप्रिटेंडेंट और स्टेट जीस्ट के इंदर जीस्टो कहलो या फिर उनको असिस्टेंट कमिशन कहलो अगर वो सटिस्फेक्शन पर करना है इस्पेक्टर अपनी मर्जी से किसी भी प्रिमाइसिस का फिजिकल वेरिफिकेशन नहीं कर सकता उसका जो बोस है यानि सेंट्रल जीस्ट में सुप्रिटेंडेंट और जो स्टेट जीस्ट है उनके अंदर जीस्टो कहलो या पिर उनको जिनको देखकर उनको लगता है कि मुझे इस से का इस टैक्सेबल परसन का फिजिकल वेरिफिकेशन करवा लेना चाहिए क्योंकि अगर मैं फिजिकल वेरिफिकेशन नहीं करांगा तो वह रेवेन्यू के लिए डेट्रिमेंटल होगा और इससे रेवेन्यू का लोस हो सकता है क्या कुछ और बात हो सकती है जो अगेस्ट रेवेन्यू हो सकती है अगर मैंने विजिट नहीं कराई तो शायद मैं रेवेन्यू को प्रोटेक्ट ना कर सकूं और यह सैटिस्फेक्शन इन माय ओपिनियन इट हैस्टो बें ब्लेक एंड वाइट देर हैस्टो नौट शीट दा फाइल इस तो बीपुट आप को फाइल यह ओफिस के दुरू पुट आप हो सकती है लेकिन फाइल पुट आप जरूर होगी कि क्यों अलगता है प्रोफिसर को क्यों वो सेटिस्फा है रजिस्ट्रेशन से पहले रजिस्ट्रेशन के बाद रजिस्ट्रेशन से पहले फिजिकल वेरिफिकेशन बाइड डेपार्टमेंट नहीं करते हैं यह जब आप रजिस्ट्रेशन के लिए अपलाय करते हैं तो आप आधार उथेंटिकेशन जो है उसको ओट नहीं करते ह या फिर आपका आधार ओथेंटिकेशन फेल हो जाता है इन सिच्वेशन में प्रोपर ओफिसर के पास यह फ्लैग है कि वह आपका फिजिकल वेरिफिकेशन करा सकता है इवन बिफोर रिजिस्ट्रेशन लिजिस्ट्रेशन में कि अबेशन में अब।रिएंट है इंडिकलेशन वे फेकेशन इन को अजाए ना इन is successfully done despite of that inspector ovisit is marked inspector is coming again and again by violating rule 25 both the officers are violating rule 25 the inspector also violating and the proper officer who is on whose instructions the inspector is visiting he's also violating rule number 25. now the second part of rule 25 is before registration we have already discussed now if a person is already registered when the person is already registered in that case rule 25 to the surprise of everyone giving dragonian powers to the field officers they are saying before the grant of registration or due to any other reason after the grant of registration the language is due to any other reason after the grant of registration any other reason means any other it is not specified it is at the discretion of the proper officer the rules are not specific they are giving you can say very very big powers to the officers that after registration inspector can come to your premises and ask for its verification now the question comes the reason has to be in black and white in every situation before registration after registration after registration we all understand that powers are draconian huge powers are given but there has to be some checkpoints also the rules and the act is silent that whether the proper officer is required to have the permission from the superior officer like additional commission in the joint commissioners this this is a area the gray area were lot of you can say corruption is happening the officers are not required to visit but still they are visiting so now since rules are silent the act is silent the judiciary is coming into the picture now we are discussing a very very important judgment of Honorable Delhi High Court and the citation of the judgment is the judgment is Bimal Kothari versus assistant commissioner BGSTN in Delhi GST 2012-145-taxman.com 86 Delhi High Court and the Honorable High Court in this case categorically categorically quest the cancellation order passed by the proper officer and the cancellation order was passed because the verification of premises could not be carried out by the inspector the inspector the inspector did not submit his report or submit submitted in the report with the remarks that I could not verify the physical place of business of the taxable person now the important point the Honorable Delhi High Court laid down in this case that department cannot make physical verification without giving a proper notice to the registered person that means indirectly the judiciary is laying down the procedure the procedure is that if an inspector wants to visit to a taxable person say today we are recording on 2nd of May an inspector wants to visit on 5th of May then that inspector has to give a free notice to the registered person that I want to visit your premises on 5th of May please be available during business hours but they are not giving any kind of notice they are not intimating to the registered persons they are giving they are going at the surprise and we all understand that that there are many markets in Delhi wherein they celebrate the weekly holiday not on Sunday but on other day like Wednesday the Krol Baag is closed down on Monday some markets on Wednesday some markets on Friday Saturday etc etc that day is a business day for the inspector but it is a holiday for the businessman so that point everyone has to understand that you have to give up free notice before coming to the premises and the inspectors have to mandatingly submit their inspector report at the portal these are the two areas which are very very important so the entire summary or the conclusion of this discussion is that though powers are given to the officers but they have to exercise the powers with some checks which are already highlighted by honorable Delhi High Court there are other judgments also but this one is the Bimal Kothar is the latest judgment of honorable Delhi High Court thank you so much